एक ऐसा क्यामरा जो स्पाइडर मान की तरह हवा में उड़ते हुए माच का हाल दिखाता है क्रिकेट में कैसे हुई वर्चुल रियालिटी की एंट्री और आखिर कैसे मेजर करते हैं बॉल्स की स्पीड जानेंगे क्रिकेट माच में यूज होने वाली सारी टेकनॉलजी आज के इस विडियो में दोस्तों आज कल के क्रिकेट माचेज में क्राउट भर भर के आता है उपर से गाने, प्रिजेंटर की आवाज और भी बहुत कुछ चलता रहता है अब अगर बॉल बैट की थिन एज लेकर निकल जाती है तो अमपायर को कानो कान खबर नहीं होती ऐसे में अमपायर्स की मदद करता है स्निको मीटर ये वही माइक है जो स्टम्स के पीछे लगाया जाता है और थिन एज की आवाज रिकॉर्ड करता है इसके लिए साउंड फ्रिक्वेंसी का यूज किया जाता है ये माइक्रोफोन चोटी से चोटी नॉइस को रिकॉर्ड कर लेता है इसके बाद इस नॉइस को सॉफ्टवेर्स की मदद से फिल्टर करके बैट की एज का साउंड निकाल लिया जाता है और फिर उस वीडियो सिगनल के साथ सिंक्रोनाइस करके स्क्रीन पर दिखाया जाता है यहां आपने देखा होगा कि रीप्ले को बहुत स्लो मोशन में दिखाया जाता है जिससे कि अमपायर हर फ्रेम में हुई आक्टिविटी को क्लियरली देख सके इसके लिए मैदान में कई जगहों पर सूपर स्लो मोशन कैमरा लगाय जाते हैं जो फुटेज को कैप्चर करके सूपर स्लो मोशन फॉर्माट में दिखाते हैं बैट की एज को डिटेक्ट करने के लिए आपने एक और गजब की टेकनोलोजी देखी होगी जो है होट स्पॉट इसके लिए ग्राउंड की ओपजिट साइट्स पर साइट स्क्रीन के पास दो कैमरा लगाय जाते हैं जब कोई बाल बाट्समिन के बाट या पाट से टकराती है तो इससे उस एरिया में थोड़ी हीट क्रियेट होती है और ये कैमराज उसी हीट को ट्रेस कर लेते हैं इंफ्रारेड में इस इमिज को देखने पर हमें ज्यादा हीट वाले एरिया पर वाइट स्पॉट दिखता है जिसको देखकर अमपायर को पता चल जाता है कि बॉल कहां पर टकराई है आपको जानकर हैरानी होगी कि सिर्फ एक क्रिकेट माच में होट स्पॉट टेकनोलोजी का यूज करने का खर्च तीन से चार लाक रुपे होता है इसलिए इसका यूज सिर्फ बड़े माचेज में किया जाता है वैसे क्या कभी आपने सोचा है कि माच के दौरान अमपायर्स को इतना सब कुछ याद कैसे रहता है मतलब एक ओवर की कितनी बॉल्स हो चुकी है, कितने ओवर्स फेके जा चुके है और कितने रंस बने है इसके लिए अमपायर एक डिवाइस का यूज करता है, जिसे हम अमपायर्स क्रिकेट काउंटर कहते हैं पहले अमपायर्स कुछ ऐसा डिवाइस यूज किया करते थे पर मॉडरन जमाने के साथ अमपायर क्रिकेट काउंटर भी अडवांस हो चुका है और अब ये कुछ ऐसा दिखता है दोस्तों, IPL के कई मैचेज में आपने अमपायर के सर पर कैमरा लगा हुआ भी देखा होगा इस कैमरा की मदद से हम अमपायर की नजर से क्रिकेट के मैच को देख सकते हैं लेकिन इससे मैच में काफी डिस्टर्बिंस क्रियेट होता है और इसलिए इसका ज्यादा यूज नहीं किया जाता वैसे मैच में असली डिस्टर्बिंस तो बारिश क्रियेट करती है, सारा मजा किरकिरा हो जाता है क्रिकेट को हमेशा से ही खुले मैदान में खेला जाता है क्योंकि अक्सर बॉल हवा में काफी उपर चली जाती है पर बारिश के खत्रे को देखते हुए हमने क्रिकेट मैचेज में डॉम्ड स्टेडियम्स का कॉंसेप्ट भी देखा है साल 2000 में औस्ट्रेलिया के विक्टोरिया में स्टेड डॉकलिंड स्टेडियम में औस्ट्रेलिया और सौथ आफ्रिका का मैच हुआ था ये इंटरनाशनल क्रिकेट में डॉम्ड स्टेडियम में हुआ एक मात्र मैच है इस स्टेडियम में BBL के कुछ मैचस भी खेले गए है वैसे आपको बता दूँ कि गुजरात के सूरत में दुनिया का पहला डेडिकेटिड क्रिकेट इंडोर स्टेडियम बनाया जा रहा है और आने वाले सालों में हम वहाँ पर मैचस जरूर देख पाएंगे हाँ ये बात जरूर है कि डूम्ट स्टेडियम में खेलते समय लाइटिंग का स्पेशल इंतजाम भी करना होगा अब बात चली है लाइटिंग की तो आपने टेस्ट मैचस के दौरान अकसर अंपायर्स को लाइट कंडिशन्स चेक करते हुए देखा होगा इसके लिए अंपायर्स के पास एक लाइट मीटर होता है क्रिकेट के मैदान पर खराब लाइट कंडिशन्स बैट्समेन को खासा परिशान कर सकती है और जरा इमाजन करो कि कोई शौय बक्तर जैसा बोलर बोलिंग कर रहा हो और बॉल ढंक से दिखे ही ना तो बैट्समन की तो डर के मारे हालत पतली हो जाएगी शौय बक्तर वही बोलर है जिनके नाम क्रिकेट हिस्ट्री की फास्ट बॉल फेकने का रिकॉर्ड है अब ये सोच रहे होंगे कि बॉल की स्पीड कैसे चेक होती है तो बॉल की स्पीड मेजर करने के लिए स्पीड गन या रडार गन का यूज किया जाता है इस device को side screen के पास bowler की straight line में लगाया जाता है जिससे कि ये pitch की एक side से दूसरी side जाती हुई ball की speed को measure कर सके ये pitch की और radio waves भीजती है और फिर इन्हें receive करके pitch के respect में इस पर move होने वाले objects की speed को calculate कर लेती है जैसे speed measure करने के लिए हम distance into time करते हैं वैसे ही pitch की length के हिसाब से radar gun time बता देती है कि कितने समय में ball batsman तक पहुँची है और फिर distance into time करके speed पता चल जाती है और इसे image processing software की मदद से instantly screen पर देखा भी दिया जाता है. दोस्तो जब कोई batsman LBW होता है तो आपने उसके replace में ball के path का एक 3D visualization देखा होगा इसमें हमें clearly समझ आता है कि ball bowler के हाथ से किस height से निकली, कहाँ पर tip खाई और कहाँ पर जाकर लग रही है तो आखिर इस सब के पीछे कौन सी technology का use किया जाता है ये कमाल hawk eye technology पर based ball tracking का होता है इसके लिए ground के अलग-अलग areas बे total 6 camera लगाए जाते हैं ये camera ball की tracing करके एक 3D visualization create कर देते हैं और इससे हमें पता चलता है कि pad पर लगी ball stumps से जाकर टकराएगी कि नहीं ये आपको काफी simple सी technology लग रही होगी पर क्या आप जानते हैं कि इसके लिए उन cameras को baller के हाथ से चूटी ball की हर 1 by 100th second की location को exact track करना होता है तब जाकर हमें एक fair result मिल पाता है वैसे अब तो ball में भी काफी advanced features आ चुके हैं हाल ही में ऐसी balls release की गई हैं जिनके अंदर एक device लगा हुआ होता है ये device ball की speed से लेकर gravity, ball की spin का RPM और ball tracking सब बता देता है हलकि फिलहाल तक इसका use कुछ domestic matches में ही किया गया है दोस्तों आपने stump के पीछे से धोनी की आवाज तो अकसर सुनी होगी ये आवाज stump माइक में capture होती है पर ये धोनी भाई की आवाज सुनने के लिए नहीं लगाया जाता है दरसल batsman के पीछे मौजूद तीन stump में से बीच वाले stump में sound wave capture करने के लिए कैमरा और माइक लगा हुआ होता है ये कैमरा batsman के द्वारा लगाए गई shot को close से capture करता है जिससे कभी batsman का edge लगा हो तो empire को पता चल जाता है कि ball bats से टकराई है या नहीं तो इस technology का use यहां होता है तो दोस्तों क्या आपको अभी stump माई का क्या use होता है आज पता चला अब बात चली है stumps की तो इसकी bails भी आजकल काफी advanced हो चुकी है IPL में आपने LED वाली bails तो देखी ही होंगी आपको बता दूं कि इनके एक पेर की कीमत दो लाक रुपे होती है लेकिन आखिर इन में ऐसा क्या खास है तो दोस्तों इन bails के अंदर लगी LED को जलाने के लिए बैटरीज लगी होई होती है जैसे ही इने थोड़ा सा हिलाय जाता है वैसे ही ये LED जलने लगती है इसके लिए इनके अंदर motion sensors लगे हुए होते है अब बात करते हैं spider camera की इसके दर्शन भी आपको ज्यादतर IPL matches के दोरान ही होते है spider camera cricket matchों के coverage में बहुत बड़ा improvement है क्यूंकि ये viewers को एक angular view देता है जिससे match काफी interesting भी दिखाई देता है ये camera ground के चारो तरफ से wires से attached रहता है और live match के aerial shots लेता है और ये camera vertical और horizontally दोनों तरफ move हो जाता है इसलिए हमें पूरा stadium एक बार में ही दिख जाता है आखर में बात करते हैं cricket की latest technology की जो है virtual reality headset इस साल IPL के दोरान presenters और कुछ random spectators को VR headsets दिए गए थे जो cricket के खेल को बहुत close से experience करने का मौका देते हैं इन सभी technologies ने cricket के खेल को पहले से कही अधिक interesting और fair बनाया है hopefully आने वाले सालों में हमें cricket में और भी advanced technology देखने को मिलेगी